नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, haryana kaushal rojgar nigam के पोर्टल पर किसका रजिस्ट्रेशन होगा और किसका नहीं होगा, इससे संबंधित एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आज जारी किया गया है सरकार के द्वारा। देख सकते हैं आज की डेट में 14 अप्रैल 2022 आज की डेट में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है सभी डिपार्टमेंटों के हेड को। यहाँ पर यह भी देख लीजिए, सब्जेक्ट की बात करें तो यहाँ पर क्लियर किया गया है कि clarification regarding registration on the portal of haryana kaushal rojgar nigam, यानी कि haryana kaushal rojgar nigam के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाने से संबंधित क्लैरिफिकेशन है, ये क्लियर की गई है। क्या क्या चीज़ें क्लियर की गई हैं, कौन कौन से सवाल क्लियर किए गए हैं, एक एक करके बात कर लेते हैं। छह सवाल यहाँ पर बताए गए हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखिए ताकि सारी बातें क्लियर हो सके आप लोगों को। तो ग्यारह तारीख को ये मीटिंग ली गई थी चीफ सेक्रेटरी ऑफ haryana के द्वारा, अलग अलग डिपार्टमेंटों के जो सेक्रेटरी थे, तो वहाँ पर बहुत सारे सवाल पूछे गए थे। पहला सवाल ये था कि अगर कोई रिटायरमेंट पर्सन है, ठीक है, रिटायर्ड पर्सन है कोई भी व्यक्ति, अगर वो दोबारा से यहाँ पर जॉब करता है किसी डिपार्टमेंट में तो क्या उसका रजिस्ट्रेशन करवाया जाएगा नहीं करवाया जाएगा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल पर। तो यहाँ पर यह स्पष्ट किया गया है कि ऐसे रिटायर्ड पर्सनों के लिए सरकार द्वारा चीफ सेक्रेटरी ऑफ haryana के द्वारा, यहाँ पर ये रहा ये लाइन, ठीक है, chief secretary of government haryana के द्वारा अलग अलग समय पर उनके लिए रूल रेगुलेशन अलग से बनाए जाते हैं, तो उनको रजिस्टर जो है रजिस्टर नहीं करना है, ठीक है। दूसरा प्रश्न था यहाँ पर, ये ऐसे पर्सन जो आ, कोई भी पार्ट टाइम पर काम करता है तो उसको भी रजिस्ट्रेशन उसका करवाना है या नहीं करवाना है। तो ऐसे कर्मचारी, तो यहाँ पर इन्होंने जो जवाब दिया है ये यहाँ पर दिया है, ऐसे कर्मचारी जो डेली वेजेस पर काम करते हैं लेकिन अगर छः घंटे से कम काम करते हैं हर रोज़ तो उनका रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया जाएगा। अगर कोई कर्मचारी किसी भी ऑफिस में पार्ट टाइम पर लगा हुआ है और अगर वो डेली छः घंटे काम करता है या फिर छः घंटे से ज़्यादा, क्योंकि ड्यूटी आठ घंटे की होती है, तो छः घंटे से ज़्यादा अगर वो या फिर छः घंटे काम करता है तो उसका रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। छः घंटे से कम काम करने वाले डेली कर्मचारी को, डेली वेजेस कर्मचारी को रजिस्टर नहीं किया जाएगा, ये बात क्लियर की गई है। तीसरा प्रश्न यहाँ पर बताया गया है, ये चीज़ पूछी गई थी कि ऐसा कर्मचारी जो सीजनल काम करते हैं, सीजनल जैसे मील के अंदर है, गन्ना पिराई का काम होता है, एक सीजन होता है, सीजन के दौरान ही गन्ना पिराई का काम होता है, ठीक है, क्रॉप सीजन में काम करते हैं, ठीक है, स्पेशल जैसे मैंने आप लोगों को बताया मील के अंदर, तो ऐसे कर्मचारियों का रजिस्ट्रेशन करवाना है नहीं करवाना। तो यहाँ पर यह बात स्पष्ट की गई है, ऐसे कर्मचारियों का रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है, चाहे वो छः महीने के लिए काम करे, तीन महीने के लिए काम करे डिपार्टमेंट में, अगर वो फुल टाइम कर रहा है, ठीक है, यानी कि सुबह से लेकर शाम तक, यानी कि आठ घंटे अगर फुल टाइम काम करे ऑफिस के, तो उसका रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है, चाहे वो तीन महीने के लिए लगे, चार महीने के लिए, छः महीने के लगे, लेकिन लगेगा रोजगार निगम के थ्रू ही लगेगा, ठीक है, क्योंकि वो फुल टाइम काम करेगा। इसके बाद नेक्स्ट पर्सन यहाँ पर पूछा गया था, whether IT person engaged through hkrnl are not to be registered on the portal और नॉट, यानी कि जो hkrnl के थ्रू लगे हुए हैं IT person, इनके लिए भी बहुत सारे सवाल पूछे गए थे। तो यहाँ पर ये बात स्पष्ट कर दी गई है, IT personnel Whose job role are specified by government in HKRN M ambit are to be the registered engage through HKRN IT person engage through HRTRON. तो यहाँ पर यह बात स्पष्ट की गई है कि इनको भी जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल पर रजिस्टर किया जाएगा। सपा जो है स्पष्ट यह बात यहाँ पर कर, जो है कर दी गई है। इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं, whether the person engage on contract but their service are registered under any rule regulation notified. तो यहाँ पर यह बात कही गई है कि बहुत सारे कर्मचारी ऐसे लगे हुए हैं जो कॉन्ट्रैक्ट पर तो हैं, लेकिन सरकार ने उनके लिए रूल रेगुलेशन अलग से बना रखे हैं, उनकी सर्विस रूल एक तरह से बना रखे हैं। तो ऐसे कर्मचारियों का रजिस्ट्रेशन करवाना है नहीं करवाना है। तो यहाँ पर बात स्पष्ट की गई है कि ऐसे कर्मचारियों का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया जाएगा क्योंकि उनके लिए अलग से रूल रेगुलेशन सरकार ने पहले से बना रखे हैं, वो अपने रूल रेगुलेशन के हिसाब से काम करते रहेंगे जैसे वो कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट ले लेते हैं नंबर सिक्स, लास्ट पर्सन है, वेदर द वेज पर, ये इसके इसके बारे में हम पहले भी बहुत बहुत पहले क्लियर कर चुके हैं भाई, जो कर्मचारी हैं तीस हज़ार रुपये सैलरी है या फिर तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है या फिर कम है, उसे रिलेटेड है ये, क्योंकि कौशल रोजगार निगम ने बहुत पहले ही क्लियर कर दिया था कि तीस हज़ार रुपये तक की सैलरी वाले ही इसमें काम करेंगे। अब दूसरी बात ये आती है कि बहुत सारे कर्मचारियों का जो बेसिक स्टार्टिंग पे होती है वो तो कम होती है, लेकिन उनकी बढ़ बढ़कर आगे चलकर जैसे वो चार साल पाँच साल होते हैं तो उनकी तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा चले जाते हैं। तो ऐसे कर्मचारी का रजिस्ट्रेशन होगा या नहीं होगा? तो यहाँ पर यह बात स्पष्ट की गई है कि अगर कोई कर्मचारी उसकी तीस हज़ार रुपये से ज़्यादा सैलरी है, वो सिर्फ अनुभव के आधार पर है, ठीक है, तो उसका रजिस्ट्रेशन जरूर होगा। क्यों? क्योंकि उसकी बेसिक जो सैलरी है, जो स्टार्टिंग सैलरी थी पर मंथ, वो थी उसकी मान लीजिए पच्चीस हज़ार दो सौ, ठीक है। यहाँ पर एक उदाहरण उन्होंने दे रखे, हार्ट्रोन से रिलेटेड है ये, ठीक है। ये बताया गया है the initial wage admissible the time of first entry. तो फर्स्ट एंट्री के समय जब उसने ज्वाइन किया था तो उसकी सैलरी थी पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ, ठीक है, लेकिन अब उसकी हो गई है पैंतीस हज़ार रुपये। तो ऐसे कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन भी करवाना जरूरी है क्योंकि उसकी जो बेसिक सैलरी है, स्टार्टिंग सैलरी, वो है तीस हज़ार रुपये से कम, आगे चलकर भले ही ज़्यादा हो जाए, तो ऐसे कर्मचारी का रजिस्ट्रेशन भी करवाना जरूरी है। यहाँ पर यह बात स्पष्ट कर दी गई है। तो यहाँ पर ये सारे के सारे पाँच से छः क्वेश्चन, छः क्वेश्चन थे टोटल सारे, तो ये सारे के सारे पूछे गए थे जो क्लियर कर दिया गया है। ये मीटिंग में पूछे गए थे, अब एक नोटिफिकेशन के जरिए सारी चीज़ों को क्लियर कर दिया गया है। आज की डेट का ये नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए बताया गया है। तो ये थी सारे के सारे सवाल जवाब जो अभी अभी बिल्कुल नए लेटेस्ट जो है नोटिफिकेशन दिया गया है। तो दोस्तों आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कौशल रोजगार निगम से संबंधित सभी प्रकार की लेटेस्ट जानकारी समय पर पाना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.